Welcome all of you friends. अभी अभी बहुत ही बड़ी न्यूज़ SEBI के द्वारा निकल के आ रही है। न्यूज़ ये है कि जो आपने एग्ज़ाम सेंटर भरा हुआ है, जो एग्ज़ाम सेंटर प्री और मेंस के लिए SEBI के फॉर्म फिल करते टाइम जो आपने भरा हुआ है वो आप चेंज कर सकते हैं। तो जैसे कि आप अपने नियरेस्ट सेंटर में डाल सकते हैं, आप उसमें एडिट करने का ऑप्शन है। जो भी आपने फॉर्म फिल किया है प्री और मेंस के लिए जो आपने सेंटर डाला हुआ था वो अभी चेंज कर सकते हैं। तो इसमें देख सकते हैं आप लिखा हुआ this is regarding to registration for the above mention post in SEBI. Considering the current pandemic situation, you have been option for editing the phase one and phase two exam centre. तो जो करंट सिचुएशन है कोरोना की, पेंडेमिक जो आया हुआ है, तो उसको देखते हुए SEBI ने ये बहुत ही बड़ा स्टेप लिया है, बहुत ही अच्छे स्टेप लिया है कि आप अपना एग्ज़ाम सेंटर जो प्री और मेंस का है वो चेंज कर सकते हैं। ibps को भी इस तरह से सोचना चाहिए था और निकालना चाहिए था। जैसे ibps में भी आरआरबी पीओ का एग्ज़ाम होने वाला है, उसमें बहुत सारे कैंडिडेट्स एग्ज़ाम सेंटर अपने नहीं पहुंच पा रहे हैं क्योंकि तीन से चार दिन पहले ही ibps ने एडमिट कार्ड रिलीज़ कर दिया। उससे पहले, उसके एक दिन पहले उसने ये नोटिस निकाला था कि बारह और तेरह को एग्ज़ाम नहीं होगा, लेकिन फिर भी उसने एडमिट कार्ड निकाल दिया उसी डेट पे। तो आगे देख सकते हैं आप ये कहाँ से चेंज होगा। तो W W W dot S E B dot G O V dot in से आप इसमें जाके एग्ज़ाम सेंटर एडिट कर सकते हैं। और इसमें ये होगा, अगर आप चेंज नहीं करते हैं, in the case you do not edit phase one and phase two exam centre, the centre given by you in the initial application, मतलब अगर आप चेंज नहीं करते हैं तो जो फॉर्म में आपने भरा हुआ है सेंटर पहले, वही सेंटर आपको अलॉट हो जाएगा। और ये लिंक कब तक अवेलेबल रहेगा? ये लिंक अवेलेबल रहेगा thirty one ten two thousand twenty तक, मतलब इकतीस अक्टूबर तक ही ये लिंक आपको मिलेगा, तब तक ही एडिट कर सकते हैं, उसके बाद आप नहीं कर सकते। Thank you, please subscribe.